हेलो दोस्तों, HINDI MIRROR पर फिर से आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की वीडियो में हम BA FIRST YEAR का पेपर लेकर आए हैं, हिंदी प्रथम प्रश्न पत्र, जो कि BA FIRST YEAR से है और ये श्रीदेव सुमन उत्तराखंड उत्तराखंड यूनिवर्सिटी से है। और इसका टॉपिक है यूनिट थ्री से कहानी, जिसमें MOST EXPECTED MCQ लिए गए हैं। दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दूं कि कहानी एक टॉपिक ऐसा है कि वो सभी कॉम्पिटिटिव में एग्ज़ाम में आते हैं। इसके MCQ सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आते हैं, चाहे आप नेट का दें, चाहे सेट का दें, चाहे पीजीटी हो, चाहे टीजीटी हो, चाहे आपका एलटी ग्रेड हो, कोई कोई भी आपका एग्ज़ाम हो, सभी में कहानी से रिलेटेड क्वेश्चंस आते ही हैं। इसलिए आप भी इस इस वीडियो को ज़रूर देखना और पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना। जो चैनल पर नए हैं जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशंस टाइम से मिलते रहें। और जिनको वीडियो पसंद आए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें, जिससे सभी के ये वीडियो ज्ञान बढ़ाए और उनके काम आए। चलिए प्रश्न पे चलते हैं। हिंदी कहानी का विकास कब से मानना उचित है? 1850 ईस्वी से, 1880 ईस्वी से, 1890 ईस्वी से या फिर 1900 से? तो बताइए दोस्तों, जो आपका पहला प्रश्न है इसमें पूछा है हिंदी कहानी का विकास कब से माना गया है? तो हिंदी कहानी का विकास 1900 ईस्वी से माना गया है। अगला प्रश्न है, इनमें से किसे हिंदी की पहली कहानी माना जाता है? रानी केतकी की कहानी, राजा भोज का सपना, इंदुमती या फिर धुलाई वाली? तो बताइए दोस्तों, जो पहली कहानी मानी गई है वो इन चारों में से, जो ये आपके चारों हैं, इनमें से किसको माना गया है? तो इंदुमती को जो है पहली कहानी माना गया है। अगला प्रश्न है आपका, इंदुमती कहानी के लेखक कौन है? किशोरी लाल गोस्वामी, बंग महिला, शिव प्रसाद सितारे हिंद या फिर मुंशी इंशा अल्लाह खां? तो बताना है आपको कि इंदुमती कहानी के लेखक कौन है। इंदुमती कहानी के लेखक हैं किशोरी लाल गोस्वामी। ठीक है दोस्तों, इसमें एक प्रश्न आपका बनता है, वो अभी आगे ही आ गया है प्रश्न। वैसे मैं इसको आपसे पूछने वाली थी कि आप इसका डिस्कशन में उत्तर देना चाहें तो दे सकते हैं। प्रश्न है आपका कि इनमें से किस आलोचक ने इंदुमती को हिंदी की पहली कहानी माना है? प्रेमचंद जी ने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, या फिर शिवदान सिंह चौहान ने, या फिर श्याम सुंदर दास जी ने? तो इसमें हमें बताना, अब आपके देखें यहाँ पर तीन क्वेश्चंस बन गए आराम से कि पहली कहानी कौन सी है, इसको लिखा किसने है और किस आलोचक ने इसको पहली कहानी माना है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इसको पहली कहानी माना है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं।
अगला प्रश्न है, इनमें से किस आलोचक ने इंदुमती को हिंदी की पहली कहानी माना? ये प्रश्न आपका हो चुका है ऊपर कि पहली कहानी किसने माना था? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। अगला प्रश्न है, इंदुमती का प्रकाशन पहली बार सरस्वती पत्रिका में कब हुआ था? 1900, 1902 ईस्वी में, 1903 ईस्वी में, 1910 ईस्वी में। तो पांचवे का आपका उत्तर है 1900 में। अभी आपको हमने बताया था कि जो कहानी की शुरुआत हुई थी वो 1900 से ही हुई थी, तो इसका मतलब इंदुमती पहली कहानी और इसका जो प्रकाशन हुआ सरस्वती पत्रिका में हुआ। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। शिवदान सिंह चौहान ने किस कहानी को शेक्सपियर के नाटक टेम्पेस्ट का अनुवाद बताया है? बताइए दोस्तों, जो शिवदान सिंह चौहान जी हैं उन्होंने कहानी को शेक्सपियर के नाटक टेम्पेस्ट का अनुवाद बताया है। कौन सी कहानी को? इंदुमती को, धुलाई वाली, एक कटोरी, एक टोकरी भर मिट्टी, इंदुमती या फिर ग्यारह वर्ष का समय। तो ये मेरे मुंह से पहले ही आपके लिए आंसर निकल गया था, तो इसका आंसर है इंदुमती। तो उन्होंने इंदुमती को क्या कहा है कि शेक्सपियर के एक नाटक है टेम्पेस्ट, तो उसको इन्होंने क्या कहा है कि इंदुमती उसका जो है कहानी का शेक्सपियर के नाटक टेम्पेस्ट का अनुवाद है। ठीक है, ग्यारह वर्ष का समय कहानी के लेखक कौन थे? शिवदान सिंह चौहान, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर प्रेमचंद या फिर किशोरी लाल गोस्वामी। तो बताइए दोस्तों, जो ग्यारह वर्ष का समय है कहानी के लेखक कौन थे? तो इस कहानी के लेखक हैं रामचंद्र शुक्ल जी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं आपके। प्रेमचंद जी ने प्रेमचंद जी ने प्रेमचंद जी के पूर्व हिंदी कहानियों में सर्वश्रेष्ठ कहानी कौन सी है? यानी यानी कि प्रेमचंद जी से जो पहले कहानीकार हुए हैं उनमें से जो कहानी लिखी गई है तो उन कहानियों में सर्वश्रेष्ठ कहानी कौन सी है, इसमें आपको ये बताना है। तो रक्षाबंधन ताई उसने कहा था, राखी बंद भाई, आपको मैंने बताया था उपन्यास का जब आपका आया था टॉपिक, तो मैंने आपको बताया था कि वो तीन भागों में विभक्ता, प्रेमचंद से पहले, प्रेमचंद का समय का और प्रेमचंद जी के बाद का। ऐसी ही कहानी में भी है, प्रेमचंद जी से पहले की, प्रेमचंद जी के समय की और प्रेमचंद जी के बाद की। तो यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं कि प्रेमचंद जी से पहले, ठीक है, तो सोलहवें का आपका उत्तर होगा सी, उसने कहा था। बहुत अच्छी कहानी है, आप भी पढ़ना। उसने कहा था कहानी का मूल विषय क्या है? आदर्श प्रेम जो त्याग और बलिदान के प्रेरित करता है, कृषक जीवन का चित्रण, समाज सुधार की भावना, नैतिकता एवं उपदेशात्मकता। तो इसमें आपको बताना है कि उसने कहा था कहानी का मूल विषय क्या है। तो इसमें जो मूल विषय है आदर्श प्रेम जो त्याग और बलिदान के लिए प्रेरित करता है। तो ये बहुत अच्छी कहानी है, आप भी पढ़ना, आपके लिए कुछ आपको सीखने को मिलेगा इसमें। प्रसाद जी का पहला कहानी संग्रह छाया का प्रकाशित हुआ 1908, 1910, 1906, 1912। तो प्रसाद जी का जो पहला कहानी संग्रह छाया, पहला आपको इसमें देखिए दो प्रश्न पता चल गए कि पहला कहानी संग्रह कौन सा है, छाया, और किसका लिखा हुआ है, जयशंकर प्रसाद जी का। तो ये इसका बताना है कब प्रकाशित हुआ। तो आपका अठारहवें का उत्तर होगा डी, 1912 ईस्वी में। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी का कौन सा कहानीकार नवाब राय के नाम से उर्दू में लिखता था? प्रेमचंद, प्रसाद, ज्वालादत्त शर्मा, कौशिक। अगर थोड़ी बहुत आप इसमें कहानी के बारे में नॉलेज रखते हैं, आपको ज्ञान है इसके प्रश्नों का, पीजीटी टीजीटी जो वाले हैं, नेट वाले हैं, उनको तो आराम से पता होगा कि जो नवाब राय के नाम से प्रेमचंद जी लिखते थे और इनको प्रेमचंद नाम किसने दिया था ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। और इनका मूल नाम क्या था? प्रेमचंद जी का कौन सा कहानी संग्रह अंग्रेज सरकार ने जब्त कर लिया था? सोजे वतन, प्रेम पचीसी, प्रेम द्वादशी, कोई नहीं। तो बताइए बीसवें का उत्तर क्या होगा? तो प्रेमचंद जी का जो कहानी संग्रह था वो अंग्रेजों ने जब्त किया था, वह था सोजे वतन। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रेमचंद जी की पहली हिंदी कहानी का क्या नाम था? बूढ़ी काकी, मंत्र, पंच परमेश्वर, ठाकुर का कुआं। पहली कहानी बतानी है यहाँ पर प्रेमचंद जी की, तो उनकी पहली कहानी थी पंच परमेश्वर, ठीक है। अब इसका आगे देखिए प्रकाशन का भी प्रश्न आ गया आपका। पंच परमेश्वर का प्रकाशन कब हुआ था? 1910 में, 1912 में, 1915 में, तो फिर 1916 में। तो बाईसवां का आपका उत्तर होगा डी, 1916 में। बच्चों सारे ही प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से सारी वीडियो को पूरी ज़रूर देखना, क्योंकि सारे ही क्वेश्चन मैंने सिलेक्टेड लिए हैं, ये नहीं कि एक सीक्वेंस से आपके क्वेश्चन दे दिए कि कहीं से कहीं भी। तो आपको मैंने क्वेश्चंस वही दिए हैं जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे तो देखो कोई सीमा नहीं होती, जब आपकी एक पर्टिकुलर कहानी उपन्यास होता है तो उसके ही अकॉर्डिंग उसमें से ही आपके अंदर से क्वेश्चंस आते हैं, परंतु जब आपको कहानी दे दी गई है तो वो किसी की भी कहानी में से पूछ सकते हैं, कहीं से भी पूछ सकते हैं, किसी भी कहानीकार के बारे में पूछ सकते हैं। तो लेकिन ज़्यादातर जो क्वेश्चंस आते हैं हमारे अनुभव के हिसाब से तो प्रेमचंद जी, जयशंकर प्रसाद जी, आपके चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी और ये रामचंद्र शुक्ल प्रथम कहानी किसकी है, सन है, इस तरह के ही क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। बाकी तो देखते हैं क्या होता है, ठीक है। वैसे आप अच्छे से तैयारी करिए, पढ़िए इनको। प्रेमचंद जी की अंतिम कहानी कौन सी मानी जाती है, इसे बताना है। शतरंज के खिलाड़ी, कफन, बड़े भाई साहब या फिर लॉटरी। तो तेईसवें का आपका उत्तर होगा बी, अंतिम कहानी कफन हो गई। आपको दो ऊपर प्रश्न क्या था, प्रथम कहानी कौन सी थी, कौन से सन में प्रकाशित हुई, अब यहाँ पर पूछा है अंतिम कहानी। अब अंतिम कहानी का यहाँ पर देखिए प्रकाशन वर्ष का भी प्रश्न आ गया आपका 1930, बत्तीस, उन्नीस सौ पैंतीस और डी में आपका है उन्नीस सौ छत्तीस, ठीक है, इसमें आपको बताना है। तो ट्वेंटी फोर का आपका उत्तर होगा डी, यानी कि उन्नीस सौ छत्तीस में, ठीक है, ये आपका आंसर है। अगला प्रश्न है, मानसरोवर किसकी कहानियों का संकलन है? प्रेमचंद जी, प्रसाद जी, भगवती प्रसाद वर्मा या फिर यशपाल जी? तो आपके लिए हम बता देते हैं कि प्रेमचंद जी का जो कहानी का संकलन है वह मानसरोवर के नाम से है। लेकिन ये मानसरोवर कितने भागों में विभक्त है ये आप हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि जो मानसरोवर है वो कितने भागों में विभक्त है। चलिए प्रश्न पे चलते हैं अगले पर। विश्व विशंभरनाथ शर्मा कौशिक ने कुल कितनी कहानियाँ लिखी हैं? पचास, सौ, एक सौ पचास या फिर दो सौ? तो आपको बताना है। तो जो विशंभरनाथ शर्मा कौशिक जी हैं उन्होंने कुल कितनी कहानियाँ लिखी? उन्होंने लिखी दो सौ कहानियाँ। लेकिन उन्होंने प्रेमचंद जी ने कितनी कहानियाँ लिखी हैं जो मानसरोवर में संकलित है वो भी अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में आप बताइए। जयशंकर प्रसाद के कुल कितनी कहानी लिखी है? जयशंकर प्रसाद जी ने साठ, अस्सी या फिर सिक्सटी नाइन या फिर एटी नाइन, इसमें आपको बताना है उनहत्तर या फिर उनासी, नवासी, ठीक है। तो जयशंकर प्रसाद जी की कहानियाँ बतानी है तो थर्टी टू का आपका आंसर होगा सी, सिक्सटी नाइन। चलिए, ताई कहानी के लेखक कौन है? प्रेमचंद जी, कौशिक जी, सुदर्शन जी या फिर प्रसाद जी? तो थर्टी थ्री का आपका उत्तर होगा बी, कौशिक जी। कौशिक जी की है ताई कहानी। कौशिक जी की प्रथम कहानी रक्षाबंधन कब प्रकाशित हुई थी? 1910 में, 1912 में, 1915 में या फिर 1920 में? तो बताइए दोस्तों, थर्टी फोर का आपका उत्तर होगा बी, 1912 में, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न, कौशिक जी की कुल कहानियों की संख्या लगभग कितनी है? पचास, सौ, दो सौ या फिर तीन सौ? अब देखिए, अब ये क्वेश्चंस आपका कुछ इस तरह का भी आ चुका है कि आप इसका ये ऊपर पढ़ चुके हो। ये विशंभरनाथ शर्मा कौशिक जी कुल कितनी कहानियाँ लिखी हैं, यहाँ पर इसने फिर से पूछ लिया कि कुल कहानियों की संख्या लगभग कितनी है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ इसी क्वेश्चन को यहाँ ऐसे पूछा, इसी क्वेश्चन को यहाँ पर ऐसे पूछा, तो आपको उत्तर तो पता ही है कि 200 कहानियाँ हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। सिंह सिंहगण विजय, पन्ना धाय, रूठी रानी, अम्ब पालिका कहानियों के रचयिता का नाम बताना है। जयशंकर प्रसाद जी, आचार्य चतुरसेन शास्त्री, उपेंद्रनाथ अश्क, भगवती प्रसाद वाजपेयी। बताइए फोर्टी फाइव का क्या उत्तर होगा? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी के द्वारा लिखी गई हैं सिंहगण विजय, बन्ना धाय, रूठी रानी, ठीक है। अगला प्रश्न है, निशानी और दो धारा किस लेखक की कहानी संग्रहों के नाम है? उपेंद्रनाथ अश्क, भगवती प्रसाद वाजपेयी, चतुरसेन शास्त्री, राधिका रमन प्रसाद सिंह। बताइए फोर्टी सिक्स का आपका उत्तर क्या होगा? फोर्टी सिक्स का होगा आपका उत्तर उपेंद्रनाथ अश्क। निशानी और दो धारा इनके कहानी संग्रह हैं, ठीक है। कहानी के नाम भी अगर आपको इनके पता है तो बताइए आप।
प्रेमचंद जी युग का कौन सा कहानीकार सामाजिक यथार्थ के नग्न रूप में प्रस्तुत करने में सिद्धहस्त माना जाता है? कौन से युग का? प्रेमचंद युग का, ठीक है। ना तो प्रेमचंद पूर्व का, ना प्रेमचंद के बाद जी का। यहाँ पर पूछा है प्रेमचंद जी के युग का कहानीकार कौन से सामाजिक यथार्थ को नग्न रूप में, यानी कि बिल्कुल यथार्थ रूप में प्रस्तुत करने में सिद्धहस्त माना जाता है? राधिका रमन प्रसाद सिंह, भगवती प्रसाद वाजपेयी, जयशंकर प्रसाद जी या फिर पांडे बेचन शर्मा उग्र। तो फोर्टी सेवन का आपका उत्तर होगा डी, तभी तो उनका नाम उग्र पड़ा है ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। सतमी के बच्चे किसका कहानी संकलन है? राहुल सांकृत्यायन, रागे राघव, चंद्रगुप्त विद्यालंकार या फिर उषा देवी मित्रा। तो बताना है आपको फोर्टी एट का उत्तर। तो फोर्टी एट का आपका उत्तर होगा राहुल सांकृत्यायन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है सप्तमी के बच्चे, सप्तमी के बच्चे, ठीक है। कानों में कंगना किसकी प्रसिद्ध कहानी है? प्रेमचंद, कौशिक, सुदर्शन, राधिका रमन प्रसाद सिंह। तो फोर्टी नाइन का आपका उत्तर होगा डी, राधिका रमन प्रसाद सिंह। इसको भी आप नोट डाउन करें, इसको भी करें, ठीक है। इनमें से कौन सा कहानी संग्रह उग्र उग्र जी का नहीं है? दोजख की आग, कहानी कौमुदी, इंद्रधनुष या फिर चॉकलेट। अब देखिए इसमें जो चार ऑप्शन है, चार में से तो तीन तो होंगी ही उग्र जी की। कौन है उग्र जी? अभी पीछे इनका पूरा नाम बताया था आपको। तो इनकी तीन कहानी इसमें है, लेकिन एक कहानी इनमें से नहीं है, तो वह है कहानी कौमुदी। तो ये कहानी कौमुदी जो है ये किसकी है? ये है शिवरानी देवी की, ठीक है। इसको आप नोट कर सकते हो, ये भी पूछी जाती है, शिवरानी देवी की है ये। अब ये शिवरानी देवी जी कौन है, इनके बारे में अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में डालिए, क्या है, कौन है ये। प्रेमचंद युगीन जी कहानी की काल विधि क्या है? जब प्रेमचंद जी का समय था तो उस वक्त का कहानी का काल विधि क्या था, यानी समय काल क्या था उनका, कब से शुरू हुआ कब से ख़त्म हुआ? तो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ पचास या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फिफ्टी वन का आपका होगा बी, उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ छत्तीस। ये भी आप नोट डाउन कर लें, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। इनमें से किस लेखक की भाषा में लोकोक्तियों व मुहावरों का सटीक प्रयोग प्रचुरता से हुआ है? प्रेमचंद जी, प्रसाद जी, सुदर्शन या चतुरसेन शास्त्री जी। तो फिफ्टी टू का आपका उत्तर होगा ए। प्रेमचंद जी ने क्या किया है, अपनी जो कहानी है उनमें लोकोक्तियों और मुहावरों का प्रयोग भी बहुत किया है, यानी प्रचुरता मात्रा में किया है। अगला प्रश्न है, इनमें से कहानीकार हास्य व्यंग कथाकार की श्रेणी में नहीं आता।
क्या मतलब हुआ कि ये जो आपके चार ऑप्शन हैं, इसमें से कौन से कहानीकार है वो जो हास्य व्यंग कहानी का नहीं लिखते हैं, ठीक है। हरिशंकर परसाई जी, ये तो सभी को पता, ये तो लिखते ही हैं। अन्नपूर्णानंद, जैनेन्द्र, जी पी श्रीवास्तव, तो सेवेंटी टू का आपका उत्तर होगा सी। अब ये तो हास्य व्यंग कथाकार तो है नहीं, लेकिन ये किस तरह के कथाकार हैं? ये आपके उपन्यास में भी बताया गया था कि जैनेन्द्र जी किस तरह के उपन्यासकार हैं, तो ये कहानी भी वैसी ही लिखते हैं। तो आप बताएंगे कि किस तरह की कहानियाँ लिखते हैं। नई कहानी का प्रारंभ कब से माना जाता है? 1940, 1950, 1960 या फिर 1975। तो आपका 73 का होगा बी, 1950। ठीक है, नई कहानी का प्रारंभ। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भोगे हुए यथार्थ से जुड़ी होने से वह अधिक प्रामाणिक है, यह कथन किस कहानी के लिए है? भोगे हुए यथार्थ से, अब ये देखिए कथन आ चुका है, तो इसमें बताना है कि प्रगतिवादी कहानी से है, मनोविश्लेषणवादी कहानी से है, प्रेमचंद युगीन कहानी से या फिर नई कहानी से है। तो 74 का आपका होगा डी, नई कहानी से। भोगे हुए यथार्थ से जुड़ी होने से वह अधिक प्रामाणिक है, यानी कि उन्होंने बनाकर नहीं लिखी है वे कहानियाँ, जो कहानीकार हैं उन्होंने वो चीज़ भोगी तब उन्होंने वे कहानियाँ लिखी, तो इसलिए इसके लिए ऐसा बोला गया। अगला प्रश्न है, नई कहानी जीवन के प्रति एक नया बोध जगाती है, यह कथन किस आलोचक का है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नामवर सिंह, शिव प्रसाद सिंह, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो आपको बताना है कि जो नई कहानी का जीवन के प्रति एक नया बोध जगाती है, यह कथन किस आलोचक ने कहा है? तो 75 का उत्तर होगा डॉक्टर नामवर सिंह। किस कहानी में विषय की नवीनता के साथ साथ शिल्पगत नवीनता भी विद्यमान है? बताइए। प्रेमचंद युगीन कहानी में या फिर नई कहानी में या फिर मनोविश्लेषणवादी कहानी में या प्रगतिशील कहानी में? तो 76 का आपका उत्तर होगा बी, नई कहानी में। पता चल रहा है प्रश्न में ही कि किस कहानी में नवीनता के साथ साथ शिल्पगत नवीनता तो नई कहानी में ही होगी, है ना। अगला प्रश्न है, नई कहानी का सबसे बड़ा वैशिष्ट्य है कथा तत्व का ह्रास। तो ये सबसे बड़ा वैशिष्ट्य क्या है? कथा तत्व का ह्रास, मतलब खत्म हुआ यह कथन किस आलोचक का है? Doctor Namvar Singh, doctor Nagendra, doctor Ganpati Chandragupta या फिर प्रेमचंद जी। तो बताइए। तो 77 का आपका उत्तर होगा डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त। इसको नोट डाउन करें आप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, नई कहानी से हमारा तात्पर्य उन कहानी से है जो जीवन के लिए उपयोगी हैं और उसके लिए किसी न किसी नए पहलू पर आधारित हैं। यह कथन किस आलोचक का है? ये भी नई कहानी से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें बताना है यह कथन किसने कहा? प्रेमचंद जी ने, डॉक्टर नगेंद्र ने, कमलेश्वर जी ने या फिर मार्कंडेय जी ने? तो 78 का आपका उत्तर होगा डी, ये कहा है मार्कंडेय जी ने। अगला प्रश्न है, कहानी पत्रिका का प्रकाशन कब आरंभ प्रारंभ हुआ या आरंभ हुआ? उन्नीस सौ पचास ईस्वी, उन्नीस सौ पचपन ईस्वी, उन्नीस सौ साठ ईस्वी या उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी। तो सेवेंटी नाइन का आपका उत्तर होगा बी। ठीक है बच्चों, ये आप इसके नंबर पे मत जाना प्रश्न के, क्योंकि ये प्रश्न मैंने वही लिए हैं आपके लिए जो सिलेक्टेड थे। प्रश्न ये थे आपके 200 मेरी बुक में, लेकिन उन 200 में से मैंने वही प्रश्न लिए हैं जो आपके लिए ज़रूरी थे और मुझे लगा कि ये बच्चों के लिए ख़ास प्रश्न हैं और इनमें से काफ़ी उम्मीद है कि आ सकते हैं आपके प्रश्न। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए, कहानी पत्रिका का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? 1950, 1955, 1960, 1975। तो कहानी पत्रिका का इसमें आपको क्या बताना है? प्रकाशन बताना है। तो सेवेंटी नाइन का आपका उत्तर है बी, 1955 में। इनमें से कौन सी कहानी मार्कंडेय की नहीं है? महुए का पेड़, भूदान, हंसा जाए अकेले या फिर मुर्दा सराय। तो इसमें बताइए कौन है। अब आप, आपको ये तो पता है कि नहीं है तो नहीं का मतलब कोई एक नहीं है, बाकी तीन उन्हीं की हैं। तो अस्सी का आपका उत्तर होगा डी। ठीक है, इसमें मुर्दा सराय। अब ये किसकी है मुर्दा सराय, इसको आप नोट कर लीजिए। ये है शिव प्रसाद सिंह की मुर्दा सराय, शिव प्रसाद सिंह। ठीक है, इसको आप नोट कर लें। तो आपको मैंने भी कहा था कि आप इन पे नंबर पे मत जाइए। आपके कुल मैंने इसमें 55 के आसपास क्वेश्चंस लिए हैं, जो सारे ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप कहेंगे कि आपको 100 के आसपास क्वेश्चन चाहिए तो मैं और एक वीडियो बना दूँगी, लेकिन तो मुझे जितने सफिशिएंट लगे आपके लिए मैं उतने क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। अगला प्रश्न देखिए, सचेतन कहानी के प्रवर्तक इनमें से कौन है? कमलेश्वर, निर्मल वर्मा, महीप सिंह, रामकुमार भ्रमर। तो बताना है कि सचेतन कहानी। अब आपने देखो नई कहानी पढ़ा, अब आ गई सचेतन कहानी, कमलेश्वर या फिर निर्मल वर्मा, महीप सिंह या फिर रामकुमार भ्रमर। तो इसके प्रवर्तक के बारे में बताना है आपको। तो 94 का आपका उत्तर होगा सी, महीप सिंह। ठीक है, महीप सिंह कौन सी पत्रिका का संपादन करते थे? अब इसके प्रवर्तक तो ये हैं ही, लेकिन साथ में एक पत्रिका का संपादन भी करते थे। कौन सी पत्रिका थी? सचेतन कहानी, वर्तमान साहित्य, आधार या फिर परिवेश। तो 95 का आपका उत्तर है सी, आधार। ठीक है, अगला प्रश्न है, समांतर समानांतर कहानी के प्रवर्तक कहानी का प्रवर्तक कौन है? इसे बताना है आपको। ऊपर कौन सी कहानी थी आपकी, कौन सी कहानी थी ऊपर? सचेतन कहानी। अब है समानांतर कहानी के प्रवर्तक। वहाँ पर सचेतन के पूछे थे, यहाँ समानांतर के। धर्मवीर भारती, कमलेश्वर, मोहन राकेश या फिर सेरा यात्री। 96 का आपका उत्तर होगा, बताइए क्या होगा इसका उत्तर होगा बी, कमलेश्वर। ये पूरा नाम क्या है पता है आपको? बताइए सर्च करके क्या नाम है।
चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। कमलेश्वर किस कहानी पत्रिका के संपादक थे? अब पत्रिका, वहाँ पर तो कहानी जो है, किस कहानी के सचेतन समानांतर कहानी के क्या थे? प्रवर्तक थे। लेकिन यहाँ पर पूछा है पत्रिका, जैसे आपके महीप सिंह के क्वेश्चंस में पूछा है, ऐसे ही कमलेश्वर जी के बारे में पूछा है। कादम्बिनी कहानी, नई कहानी, सारिका तो नाइन्टी सेवन का आपका उत्तर होगा डी, सारिका के बारे में। समांतर कहानी आंदोलन को किस कहानी पत्रिका ने प्रचार से प्रचार मिला है? जो समानांतर कहानी थी, उस आंदोलन को किस कहानी पत्रिका से प्रचार प्रसार मिला? सारिका, कथा भारती, सचेतना या फिर आजकल? तो 98 का आपका उत्तर होगा ए। क्यों है ए उत्तर? क्योंकि कमलेश्वर जी इसके प्रवर्तक थे, उनकी ये पत्रिका थी तो उन्होंने इस पत्रिका के माध्यम से इस आंदोलन को क्या दिया? प्रचार प्रसार किया। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। समानांतर कहानी के आंदोलन का प्रारंभ हुआ उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पिछहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ नब्बे। तो 99 का आपका उत्तर है ए ए उन्नीस सौ इकहत्तर में ये आंदोलन प्रारंभ हुआ था। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो आपके ये प्रश्न यहीं पर ख़त्म हो गए हैं। मैं सोच रही थी अभी और प्रश्न हैं। तो ये आपके मैंने फिफ्टी के आसपास क्वेश्चंस लिए थे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए और अपने साथ सभी का, अपने दोस्तों का भी ख्याल रखिए, जिससे उनको भी इस कहानी के जो प्रश्न हैं उनको भी इनका बेनिफिट्स मिले।